हाय गाइस, Laravel में ऑथराइजेशन हम लोग देखने वाले हैं। ऑथेंटिकेशन हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं और ऑथेंटिकेशन का यूज़ करके हमने एक प्रोजेक्ट भी बनाया है, मिनी ब्लॉग। अब बारी है ऑथराइजेशन को देखने की। तो इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरा मिनी ब्लॉग प्रोजेक्ट को जरूर देख लीजिए, because उसी को बेस बनाकर हम लोग ऑथराइजेशन कॉन्सेप्ट देखेंगे। सो Authorization की मैं बात करूँ तो ऑथराइजेशन के दो तरीके हमें मिलते हैं Laravel में। Laravel provides two primary ways of authorizing actions. पहला है गेट और दूसरा है पॉलिसीज। gates और पॉलिसीज। gates मतलब क्या? Gates provide a simple closure based approach to authorization. Closure based approach ये प्रोवाइड करेगा हमें, सिंपल सा ये है, इसमें ज़्यादा हमें समझने समझने में कोई ज़्यादा ही मुश्किल नहीं होने वाली है। Policies policies like controllers group logic around a particular model और resource. Policies should be used when you wish to authorize an action for a particular model or resource. तो कब क्या यूज़ करना है ये तो हमने देख लिया कि सिंपल सा अगर आपको चाहिए क्लोजर बेस्ड अप्रोच ऑथराइजेशन के लिए तो आप gates यूज़ कीजिए। अगर आपको कोई एक्शन किसी पर्टिकुलर मॉडल पर या फिर रिसोर्स पर चाहिए तो आप पॉलिसीज़ का यूज़ करेंगे। दोनों का काम है ऑथराइज ऑथराइजेशन देना। कैसे होता है ये सारी चीज़ देखेंगे। पहले मैं आपको इस अभी के लिए मैं आपको सिर्फ gates बताऊंगा, फिर अगली बार हम लोग पॉलिसीज़ देखेंगे। तो पहले gates देखिए। Gates are simple closure that determines if a user is authorized to perform a simple action. मतलब कोई सिंपल सा एक्शन है, उस एक्शन को परफॉर्म करने के लिए कोई यूज़र ऑथराइज्ड है या नहीं, ये हम लोग gates के थ्रू डिफाइन करते हैं और gates में हम लोग हेल्प लेते हैं क्लोजर का। क्लोजर मीन्स क्लोजर जो कॉल बैक फंक्शन होता है उस तरीके से कुछ हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। सो, gates का नॉर्मल मीनिंग क्या है? gates का नॉर्मल, जैसे आप अपने घर में दरवाज़ा बनाते हैं तो उसको हम लोग गेट बोलते हैं, तो वही गेट समझ लीजिए कि वही गेट है। अब आप आपने एक गेट लगा दिया, अब आप उसमें अलाउ करेंगे कि कौन सा यूज़र आएगा, कौन सा जो इंसान है वो आपके घर के अंदर आएगा और कौन सा आपके घर के बाहर जाएगा और कौन सा नहीं आएगा, कौन सा घर के बाहर नहीं जाएगा। तो gates वही समझ समझ लीजिए सिंपली कि हमने किसी एक्शन पे gates लगा दिया, अब कौन सा यूज़र आएगा कौन सा यूज़र नहीं आएगा वो डिपेंड करेगा उस जो भी कोड लिखेंगे हम लोग कॉल बैक में उस पर डिपेंड करेगा। सो, ये हमारा gates का सिंपल सा डेफिनेशन है और इसका मीनिंग है। Gates are most applicable to actions which are not related to any model और रिसोर्स। ऐसे ऐसी जगह पर हमें gates यूज़ करना चाहिए मोस्टली जहाँ पर जो हमारे एक्शंस हों वो रिलेटेड ना हो किसी मॉडल से या फिर रिसोर्स से, such as viewing viewing an administrator dashboard. इसमें बहुत सारे मेथड्स हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे डिफाइन मेथड हो गया। आप गेट गेट को डिफाइन करने gates को डिफाइन करने के लिए डिफाइन मेथड यूज़ कर लेते हैं। Allow, denies, for user, any, none, फिर ऑथराइज, then इतने सारे और मेथड्स हैं। और साथ में कुछ Blade डायरेक्टिव भी हमें मिलते हैं जिनका हम लोग यूज़ करते हैं gates को इम्प्लीमेंट करने के लिए डायरेक्टली अपने यूआई में, अगर यूआई में आपको आपको चाहिए तो। तो ये सारी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। इतने सारे मेथड्स मैं नहीं दिखाऊंगा, कुछ मेथड्स मैं आपको दिखाऊंगा, बाकी मैंने पीपीटी में लिख दिया एग्जाम्पल, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। देखिए Writing Gates, यानी कि gates को कैसे लिखना होता है। Gates are defined within the boot method of the app providers and auth service provider. तो इस जगह पर आपको जाना पड़ेगा ऐप फोल्डर के अंदर, प्रोवाइडर्स फोल्डर के अंदर में ऑथ सर्विस प्रोवाइडर, और यहाँ पर जाने के बाद आपको एक बूट मेथड मिलेगा और उस बूट मेथड के अंदर में आप अपने gates को डिफाइन करेंगे। Gates always receive a user instance as their first argument and may optionally receive additional arguments such as relevant eloquent model. तो जो gates होगा, जो भी आप gates डिफाइन करेंगे वहाँ पर, उसका जो फर्स्ट आर्ग्यूमेंट होगा वह यूज़र होगा, यानी कि यूज़र का इंस्टेंस होगा, यानी कि किस यूज़र ने भी लॉगिन किया हुआ है उसका इंस्टेंस आपको देखने को मिल जाएगा। अगर इसमें कोई ऑप्शनल और भी आर्ग्यूमेंट्स होते हैं तो वह हो सकते हैं इलोक्वेंट मॉडल। एक प्रॉपर एग्जांपल दिखाता हूँ आपको। पहले ये फसाड लिखना पड़ेगा, अगर उसमें लिखा हुआ नहीं है तो, नॉर्मली लिखा हुआ रहता है तो मैं भी आपको लिखना ना पड़े। फिर बूट ये हमारा मेथड हो गया। अभी इसके अंदर में आपका ये पहले से लिखा होगा दिस रजिस्टर पॉलिसीज, और यहाँ पर गेट हम लोग अपना डिफाइन करते हैं। यहाँ पर देखिए गेट लिखा, कॉलन कॉलन डिफाइन हमने मेथड यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। और इज़ एडमिन एक नाम है, एबिलिटी है कि किस तरह का एबिलिटी रहेगा इस गेट के पास। तो मैंने इज़ एडमिन यहाँ पर लिखा, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्जी से। फिर मैंने क्लोजर लिखा फंक्शन और फिर पैरेंथेसिस यूज़र, हमें यहाँ हमें यूज़र इंस्टेंस मिल जाएगा, इसका फर्स्ट आर्ग्यूमेंट इसी वजह से। और यहाँ पर नॉर्मली हम लोग चेक कर रहे हैं कि यूज़र का ईमेल, जो यूज़र अभी है, जिस यूज़र का इंस्टेंस हमारे पास है, उस इंस्टेंस में जो ईमेल है हमारा वह क्या मैच करता है admin at Gmail dot com से। अगर मैच करता है तो रिटर्न कर देना ट्रू, अदरवाइज रिटर्न करना है फॉल्स। सो अगर रिटर्न ट्रू होगा तो उसको एक्सेस मिलेगा, गेट जो भी हम जहाँ भी हम लोग लगाएंगे उसको एक्सेस वहाँ का मिल जाएगा, अगर इसको एक्सेस नहीं मिलेगा। तो ये लिखने का तरीका है gates को। gates को एक और तरीके से हम लोग लिखते हैं, जैसे हमने अभी क्या किया, बूट मेथड के अंदर में सारा कोड लिख दिया। तो वैसे करने के बजाय आप gates का एक फोल्डर बनाइए ऐप के अंदर में, फिर उसके अंदर में आप स्पेसिफिक क्या गेट बनाना चाहते हो वो गेट का नाम लिख दीजिए। जैसे मुझे admin get admin get dot P H P बनाना है, मैंने वह लिख दिया। फिर हमने इसमें नेम स्पेस बनाना है ऐप और gates का, फिर एक क्लास बनाइए एडमिन गेट। उसके बाद यहाँ पर आप अपना फंक्शन जो भी आपका, जो हमने बूट मेथड के अंदर में पूरा पूरा फंक्शन लिखा था क्लोजर के अंदर में, वो पूरा आप यहाँ पर लिख दीजिए। ये क्या होगा, इससे क्या होगा, इससे आपका एक सेपरेट क्लास बनेगा जिसको आप रीयूज़ कर सकते हैं। साथ में जो कि ये क्लास है और ये सेपरेटली एक फोल्डर के अंदर में है तो आपका कोड भी सेपरेट होता है। अब इस चीज़ को आप यूज़ कैसे करेंगे, ये जो आपने क्लास बनाया इसको यूज़ कैसे करेंगे, इसको यूज़ करने के लिए भी आपको बूट मेथड के अंदर ही जाना पड़ेगा। पहले आप इंपोर्ट कर लीजिएगा जिसको भी आपको यूज़ करना उसको हमने यूज़ ऐप gates और यहाँ पर एडमिन गेट मैंने लिख दिया। फिर बूट के अंदर में बस आपको ये इस तरीके से कुछ लिखना होता है कि गेट लिखा, फिर डिफाइन, और यहाँ पर इज़ एडमिन जो हमने वहाँ पर लिखा था वहीं पर हमने जो हमने उस बार लिखा था वहीं पर मैंने यहाँ पर भी लिखा हुआ है। और हमारा हमारा जो क्लास उसका नाम है admin get colon colon class, और उसमें क्या मेथड था चेक एडमिन का, तो मैंने वो चेक एडमिन यहाँ पर लिख दिया।
फिर आप इसका इजीली यूज़ कर सकते हैं। आपको Middleware में यूज़ करना वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब रूट में भी यूज़ कर सकते हैं, और आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं इसको व्यू में डायरेक्टली। तो दिखाता हूँ कि कैसे आप यूज़ कर सकते हैं gates को। Using gates via middleware, Laravel includes a middleware that can authorize actions before the incoming request even reach your routes और controller. By default the Illuminate auth middleware authorize middleware is assigned to assigned the can key. एक कैन नाम का एक की मिलेगा, मैं आपको भी दिखाऊंगा kernel dot P H P में। उस कैन की के थ्रू हम लोग Middleware में इसको इसको इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। कुछ इस तरीके से देखिए, यहाँ लिखा रूट गेट पोस्ट में हमने पोस्ट के अंदर इंडेक्स का एक मेथड होगा, इसमें हमने Middleware लगाया हुआ है ऑथ, तो ये ऑथेंटिकेशन करने के लिए। लेकिन जो ऑथराइजेशन है उसके लिए हमने कैन का यूज़ किया, कैन कॉलन is admin, जो हमने नाम रखा था gates का अपना डिफाइन करते वक्त, वो हमने यहाँ पर is admin, जो एबिलिटी था वो एबिलिटी हमें यहाँ पर लिखना होता है कैन is admin. तो अगर एडमिन होगा, आपने अलाउ किया होगा, अगर ये एडमिन होगा तो आपको उसका एक्सेस मिलेगा इस रूट का, वरना नहीं मिलेगा। तो ये हम लोग बेसिकली करते हैं। अब इसी चीज़ को आप Blade के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं। When writing Blade template you may wish to display a portion of the page only if the user is authorized to perform a given action. इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं कैन या फिर कैन और एंड कैन, और कैन और एंड कैन के बीच में जो भी लिखिएगा वह ऑथराइजेशन के हिसाब से काम करेगा। आप कैन नॉट भी यूज़ कर सकते हैं, कैन एनी भी है। कैन एनी में आप एरे देते हैं कि इनमें से कोई भी एक एबिलिटी हो तो वह आपका काम करेगा। एरे के फॉर्म में जैसे कि मुझे देना है कि अगर अपडेट, पोस्ट अपडेट या पोस्ट डिलीट, पोस्ट शो, अगर ये तीनों में से कोई एक भी होगा तो आपको वह दिखेगा। इस तरीके से कुछ काम ये करता है। उस तरीके से आप एल्स कैन एल्स कैन भी लगा सकते हैं और एल्स कैन नॉट भी लगा सकते हैं, एल्स कैन एनी भी लगा सकते हैं। जब कॉम्प्लेक्स आपको मिलेगा सिनेरियो तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। मैं आपको बस यहाँ पर सिंटैक्स दिखा दे रहा हूँ ताकि जब ज़रूरत पड़ेगी तो आप आ, सही तरीके से इसको यूज़ कर पाएंगे। बट मैं यहाँ आपको सिर्फ कैन दिखाऊंगा, उसी से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए प्रॉपर एग्जांपल बॉडी के अंदर डैशबोर्ड पेज में हम लोग हैं। मैं इस एडमिन मैंने लिखा, अभी अगर ये एडमिन होगा तो हमें एडिट और डिलीट का दिखाई देगा यूआई, अदरवाइज ये दोनों नहीं दिखाई देगा। अगर एडमिन होगा, जो लॉगिन कर रहा है बंदा, वो वह अगर एडमिन है तो ऑथराइज हमने दिया कि जो एडमिन होगा सिर्फ वही केवल देख सकता है एडिट और डिलीट को, और दूसरा कोई नहीं देख सकता है। सामने ऑथराइजेशन दिया होता तो अगर कोई सोनम है वो इसको एडिट और डिलीट को नहीं देख पाएगी, और एडमिन है तो देख पाएगी। लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि यहाँ हम लोग यूआई में हाइड करते हैं इस तरीके से, तो सिर्फ यूआई में हाइड क्या है, इसका एक्शन अभी भी मौजूद है। यानी कि हम लोग अगर यूआरएल में मैनुअली टाइप करें स्लैश एडिट तो हमें वो पेज मिलेगा, स्लैश डिलीट तो हमें वो पेज मिलेगा। बस यूआई से हमारा ये दो लिंक गायब हो जाएगा। ये मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। चलिए पहले इतना देख लेते हैं, फिर आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। मैंने जी एस फोर्टी सेवन इस पर एक प्रोजेक्ट पहले से क्रिएट करके रखा है और इसमें मैंने मिनी ब्लॉग में जो भी कोड था वह मैंने लिखा हुआ है। डेटाबेस का नाम बस मैंने चेंज किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं एल एफ वी मैंने कर दिया और कुछ भी नहीं, बाकी सारी चीज़ें सेम है। मैं इसको अगर P H P P H P आर्टिशन सर्व सर्व ऐसे करूँ, इंटरप्रेस करूँ, देखिए हमारा रन कर रहा है। और देखिए हमारा ब्लॉग मिनी ब्लॉग है, इसमें मैंने कुछ पोस्ट वगैरह किया करके रखा हुआ है, तो किस तरीके किस तरीके आपको देखने को मिलता है। अभी हमारा इसमें कोई भी ऑथराइजेशन नहीं है। अभी आप लॉगिन में क्लिक कर दें और यहाँ से मैं admin at Gmail dot com और इसका नाम है, पासवर्ड है एडमिन कुमार वन टू, और मैं यहाँ से एडमिन में गया, मैं पोस्ट में जाता हूँ। देखिए मुझे यहाँ पर ये दिखाई देता है, ये भी दिखाई देता है, एडिट भी दिखाई देता है और डिलीट भी हो जाएगा। तो ये एडमिन है तो इसको इसके पास पावर मैं देना चाहता हूँ, इसको मैंने दे दिया, इसमें कुछ भी हम लोग को करना नहीं। लेकिन अगर सोनम अभी अगर लॉगिन कर दी है, यहाँ से हम लोग सोनम को लॉगिन करवाते हैं, Sonam at Gmail dot com और यहाँ से सोनम कुमारी वन टू। देखिए अभी कोई भी ऑथराइजेशन हमने नहीं दिया तो सोनम भी इसको एडिट कर सकती और सोनम डिलीट कर सकती है, सोनम पोस्ट क्रिएट कर सकती है, सब कुछ कर सकती है सोनम। तो मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जो एडमिन है सिर्फ वही बंदा एडिट कर सके और डिलीट कर सके, बाकी कोई भी और ना कर सके। तो उसके लिए हम लोग कोड लिखेंगे, उस gates के थ्रू हम लोग ऑथराइजेशन करेंगे। कैसे देखिए, सारी चीज़ें आपने कर ली, हमारा मिनी ब्लॉग में जो प्रोजेक्ट क्रिएट करना क्रिएट कर लिया, टेबल वगैरह बना लिया, मॉडल वगैरह डिफाइन कर लिया, इलेक्वेंट वगैरह सब कुछ जो भी था हमारा सब कुछ हमने काम कर लिया। बस मैं ऑथराइजेशन में आपको दिखा रहा हूँ। तो ऐप फोल्डर के अंदर जाना, यहाँ से प्रोवाइडर्स में और यहाँ से ऑथ सर्विस प्रोवाइडर, देखिए यहाँ पर ये आपको लिखना है। अगर आपका लिखा हुआ नहीं तो आप इसको लिख लीजिएगा, फसाड्स गेट ये आपके पास होना चाहिए, ठीक है। अभी नीचे आते हैं और यहाँ पर देखिए बूट हमारा मेथड है, बूट मेथड के अंदर में आपको अपना गेट डिफाइन करना है। तो यहाँ पर हम लोग आ गए और हमें क्या डिफाइन करना है, मैं आपको पहले विदाउट क्लास दिखाता हूँ नॉर्मल सा। तो गेट लिखना है कॉलन कॉलन और यहाँ पर डिफाइन मेथड का मैं यूज़ करता हूँ। देन यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इसका एबिलिटी, तो मैं एबिलिटी का नाम देता हूँ। यहाँ पर नाम एक्चुअली हम लोग लिखते हैं कि इसको आइडेंटिफाई कर पाए हम लोग इस गेट को, इसलिए मैंने ये लिख दिया। फिर यहाँ पर फंक्शन और ये हमारा क्लोजर बनेगा। ओके, यहाँ पर जो फर्स्ट आर्ग्यूमेंट होता है इसमें यूज़र इंस्टेंस रहता है, तो मैं यहाँ पर यूज़र लिख देता हूँ ताकि यूज़र इंस्टेंस में मिल जाए, अगर आवश्यकता पड़ेगी तो उसका यूज़ करेंगे। देखिए मैं यूज़ कर रहा हूँ इसको, मैं कह रहा हूँ कि, कि जो हमारे पास यूज़र इंस्टेंस है उसकी ईमेल कॉलम में देखो, वो देख कर बताओ कि क्या वह इक्वल इक्वल है admin at Gmail dot com की। अगर है इसके इक्वल इक्वल तो आप क्या करना, रिटर्न कर देना ट्रू, ठीक। और अगर नहीं है तो रिटर्न कर दो, रिटर्न फॉल्स। बस इतना सा मेरा काम कर दो। तो ये हमने गेट बना दिया। हमने कहा कि अगर एडमिन होगा, मतलब इस मतलब ये ईमेल होगा, ईमेल किसका होगा, एडमिन का होगा। तो मैंने कहा कि जो यूज़र ईमेल पर आप जाओ और आप देखो कि अगर जो यूज़र इंस्टेंस हमारे पास है उसकी ईमेल आईडी अगर इस ईमेल आईडी से मैच करती है, अगर है यही है, तो आप रिटर्न ट्रू कर देना।
अदरवाइज आप फॉल्स रिटर्न करना। तो ये तो हमने अभी गेट बनाया, गेट का जो हमारा क्या लॉजिक होगा वह हमने लिखा। अब इसको यूज़ कैसे करना है वह देखिए। अगर डायरेक्टली आप इसको किसी रूट में यूज़ करना चाहते हैं Middleware का यूज़ करके, तो आप उसको, उसके लिए आपको रूट में जाना पड़ेगा, web dot P H P यहाँ पर आइए। और यहाँ पर अगर मैं किसी एक पेज को, मान लीजिए कि हमारा जो इंडेक्स पेज है, पोस्ट इंडेक्स आई थिंक, इसमें इस इंडेक्स वाले पेज में आप देखिए मैं लिखा रूट इंडेक्स में थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ यहाँ से और यहाँ से, इस वाले की मैं बात कर रहा हूँ, ये वाले की। तो स्लैश पोस्ट से इंडेक्स चलता है, यानी कि हमें पोस्ट दिखाई देता है, मतलब अभी जो हमारा ये है ये पोस्ट हमें दिखाई देता है। तो ये सोनम को भी दिखाई दे रहा है और दिखाई दे रहा है किसको, एडमिन को भी, दोनों को दिखाई। मैं चाहता हूँ कि सोनम को ये दिखाई ना दे, मैं सोनम को पोस्ट करने का ऑथराइजेशन नहीं देना चाहता। तो उस केस में मैं यहाँ पर लिखूँगा कि पोस्ट वाला हमारा ये इंडेक्स दिखाने के लिए, और यहाँ पर Middleware, और मैं यहाँ पर लिख दूँगा कैन का मैं यूज़ करूँगा, कैन की का, और यहाँ पर वो नाम लिख दूँगा इज़ एडमिन. तो मैं कहूँगा कि अगर is admin, is admin means ये वाला पूरा, तो ये कहेगा कि अगर ईमेल जो करंटली लॉगिन यूज़र है उसका ईमेल अगर इससे मैच करता है तो ही आपको एक्सेस मिलेगा, वरना आप ऑथराइज नहीं हैं इस यूआरआई को या फिर इस यूआरएल को एक्सेस करने के लिए, ऑथराइज आप नहीं हैं, इसमें आप काम नहीं कर सकते। ये बेसिकली हम लोग कह रहे हैं। ये जो कैन है ये कैन आपको मिल जाएगा इसका की, अगर आप यहाँ से जाएंगे ऐप्स एच टी पी और kernel dot P, kernel dot P H P, kernel dot P H P में आप देखिए यहाँ पर कहीं कैन होगा हमारा डिफाइन किया हुआ, देखिए ये हमारा कैन जो है यहाँ पर डिफाइन है, ये की हमने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। ओके जी, तो अभी देख लेते हैं कि इसमें हमें एक्सेस मिलता है या नहीं। हम लोग एडमिन से भी लॉगिन नहीं है, हम लोग अभी क्या है सोनम है। तो डैशबोर्ड में तो सारी चीज़ें हमें मिल रही है, बट हम लोग अगर पोस्ट में जाते हैं तो ये हमें कहेगा दिस एक्शन इज़ अनऑथराइज्ड, यानी कि सोनम ऑथराइज नहीं है पोस्ट को एक्सेस करने की, यानी कि स्लैश पोस्ट को एक्सेस करने के लिए सोनम ऑथराइज नहीं है जो हमने यहाँ पर लगा दिया। बट अगर एडमिन हो तो ये हमारा वेरीफाई हो जाएगा और एडमिन को इसका एक्सेस मिलेगा। मैं आपको दिखाता हूँ एडमिन से लॉगिन करके, यहाँ पर लॉगआउट में आते हैं और यहाँ पर आकर एडमिन को लॉगिन करवाते हैं, एडमिन जी मेल डॉट कॉम, और यहाँ पर हम लोग करेंगे एडमिन कुमार वन टू। देखिए डैशबोर्ड में तो आएगा ही, एडिट वगैरह तो ये कर सकता है, ये सारा काम कर सकता है, और ये पोस्ट में भी एक्सेस कर सकता है बिकॉज ये एडमिन है। तो ये करंटली जो हमारा यूज़र लॉगिन है उसके ईमेल में क्या है admin at Gmail dot com, और वह यहाँ पर मैच होता है हमारे गेट में, हमने इसको परमिशन दिया हुआ कि अगर ये ईमेल वाला बंदा अभी लॉगिन है तो आप क्या करना, ट्रू कर देना, यानी कि इसको एक्सेस दे देना है, तो हमने दे दिया। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, अपने gates यहाँ पर डिफाइन किया, उसका आप यूज़ यहाँ पर कुछ इस तरीके से कर रहे हैं। अब इसी gates, इसी गेट को आप Blade फाइल में भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं पहले क्या करता हूँ, मैं पहले इसको सेपरेट क्लास में बनाकर आपको दिखाता हूँ।
फिर मैं आपको Blade फाइल में दिखाऊंगा। ओके जी, तो इसको देखिए, इसको यहाँ पर अगर आप लिखेंगे तो आपका ये भीड़ बढ़ेगा, ये बहुत ज़्यादा ऑथराइजेशन लिखेंगे तो ये भीड़ यहाँ पर बढ़ जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक सेपरेट क्लास इसका क्रिएट कर लेते हैं। इसके लिए आप ऐप फोल्डर में जाइए, राइट क्लिक कीजिए, न्यू फोल्डर, यहाँ पर एक gates नाम का फोल्डर बनाइए और क्या नाम रखना चाहता हूँ मैं, ये जो मेरा गेट है उसका मैं रखना चाहता हूँ admin gate dot P H P. और यहाँ पर जो ओपनिंग PHP वगैरह हम लोग लिखते हैं वह सारी चीज़ें आपको लिखनी है। यहाँ से नेम स्पेस डिफाइन कर दीजिए, ऐप gates, फिर आप क्लास लिखिए हमारा एडमिन गेट, जो भी अपने फाइल का नाम लिखा है वही वही नाम आपका यहाँ पर क्लास का होना चाहिए, जिससे कि आपको कोई एरर ना मिले। बाकी जो हमारा यहाँ पर कोड है, ये कोड ये यहाँ से यहाँ तक का, यही हम लोग कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ जो लॉजिक था हमारा, मैंने यहाँ पर क्या गड़बड़ किया है, if user, यहाँ पर हमने यूज़र और हमें एक फंक्शन बनाकर इसको डालना है, ऐसे नहीं डालना। एक मिनट, इसके अंदर में एक पब्लिक फंक्शन, ये क्या होगा, चेक एडमिन, और फिर यहाँ पर ये हम लोग लिख देंगे। ठीक है, अभी यहाँ पर यूज़र हमें देना पड़ेगा और वही यूज़र हम लोग यहाँ पर यूज़ करें। चलिए बढ़िया, तो हमने क्या किया, हमने यही जो लॉजिक था हमारा बस इसी को मैंने यहाँ पर कॉपी पेस्ट किया हुआ है सेपरेट करने के लिए। अभी हमें ये यहाँ से यहाँ तक लिखने की आवश्यकता नहीं है, बट हम लोग इसको यूज़ करेंगे और उसको यहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा, क्योंकि यहीं से हमारा एग्जीक्यूशन हो रहा है। तो इसको हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। कैसे इसको मेंशन करेंगे वो देखिए, आपको लिखना है get define then is admin comma, यहाँ पर लिखना है एडमिन गेट क्लास, और यहाँ पर आपको लिखना है चेक एडमिन, जो हमने यहाँ पर मेथड का नाम लिखा हुआ है ये वाला चेक एडमिन, ये चेक एडमिन आपको यहाँ पर लिखना होता है। ठीक है, तो हमने एबिलिटीज़ का क्या था, is admin ये चेक करेगा। आप इसका कोई नाम कुछ और भी लिख सकते हैं, like admin allowed, only admin allowed, इस तरीके से कुछ भी मीनिंगफुल नाम लिख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। ठीक है, तो हमने ये लिख दिया। अभी यहाँ पर लिख दिया तो हमारा यहाँ पर हमने मेंशन भी किया हुआ, तो ये सेम एज it is जैसे था वैसे ही काम करेगा। आप ऐसे करके लिखें या फिर एक सेपरेटली क्लास बनाकर उसको इस तरीके से लिखें, दोनों सेम तरीके से काम करेगा। तो सेव कर दें, मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी ये हमारा एडमिन है, तो एडमिन को पोस्ट वाला एक एक्सेस मिल जाएगा। ये पोस्ट ओके, हमें यहाँ पर ये हमने इंपोर्ट कहीं नहीं किया हुआ है, तो इस वजह से हमें ये एरर दे रहा है, ये वाला हमने यहाँ पर ऊपर में नहीं किया होगा। देखिए यहाँ पर आपको ये लिखना पड़ेगा यूज़ ऐप के अंदर में है gates और इसके अंदर में है एडमिन गेट। अभी ये हमारा एरर नहीं आना चाहिए। सो ये एडमिन है तो एडमिन को इसको एक्सेस मिल जाता है। आप देख सकते हैं पोस्ट का एक्सेस इसको मिल जाता है। अगर यही सोनम होगी तो उसको एक्सेस नहीं मिलने वाला है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से हम लोग Sonam at Gmail dot com और यहाँ से Sonam Kumari one two enter press किया, डैशबोर्ड में मिलेगा बट पोस्ट में नहीं मिलेगा, तो सिर्फ एडमिन को मिलेगा, यानी कि जिसकी भी email ID admin at Gmail dot com है सिर्फ उसी को परमिशन मिलेगा और किसी को परमिशन नहीं मिलेगा। इवन सोनम हो, राहुल हो या कोई भी बंदा हो या बंदी हो, तो उसको नहीं मिलने वाला है। तो इस तरीके से आप ऑथराइज़ कर सकते हैं किसी यूज़र को किसी पर्टिकुलर रूट के लिए, अगर आप करना चाहें तो Middleware का यहाँ पर डिफाइन करके कुछ इस तरीके से, और gates यहाँ बनाकर। तो अभी इसको मैं इस gates को मैं इस तरीके से क्लास बेस्ड ही रखता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि यही सेम चीज़ अगर आप यूज़ करेंगे Blade में तो कैसे यूज़ करेंगे। तो यहाँ से अभी हम लोग Middleware का यूज़ करके यहाँ पर नहीं करने वाले हैं। अभी देखिए कि ये यही यही जो गेट है हमने बनाया है, इसी को मैं Blade में यूज़ करके दिखाता हूँ Blade फाइल में। तो यहाँ पर रिसोर्स में चलते हैं और यहाँ से व्यूज़ में और यहाँ से dashboard dot blade dot P H P. मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ अभी हम लोग अभी हम लोग क्या करते हैं, अभी हम लोग करते थे कर रहे थे ये कि एडमिन होगा तो ही पोस्ट रीच पोस्ट एक्सेस होगा, वरना नहीं होगा। तो वह सिनेरियो तो एक था जो हमने रूट पर Middleware लगाकर हमने अचीव किया। बट अब एक्शन पर देखिए कि एक्शन पर, पर्टिकुलर एक्शन पर कैसे आप ऑथराइजेशन लगाएंगे। जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो एडिट और डिलीट का बटन है, ये दो बटन्स ना दिखे सोनम को, सिर्फ ये एडमिन को ही दिखाई देगा। सोनम या फिर कोई अदर यूज़र है तो नहीं दिखाई देगा, सिर्फ एडमिन को, जिसकी email ID admin at Gmail dot com है, सिर्फ उसी को दिखाई दे, बाकी किसी और को दिखाई ना दे। तो हम लोग यूआई पर ये रूल लगाना चाहते हैं, ऑथराइजेशन लगाना चाहते हैं। तो यूआई पर आइए, यहाँ पर यूआई मतलब यहाँ पर जो हमने कोड लिखा है फ्रंट एंड का, उस पर मैं बात कर रहा हूँ। देखिए एडिट का बटन हमारे यहाँ पर है, ये टीडी यहाँ से शुरू होता है और यहाँ पर डिलीट का करके ये टीडी यहाँ पर ख़त्म होता है। तो ये पूरा का पूरा टीडी ही मैं गायब कर देता हूँ। गायब कर दूंगा मीन्स ये तभी दिखेगा, इसमें लोग कैन यूज़ करते हैं इस तरीके से कैन, तो ये आपको तभी दिखेगा जब आप इसमें, जब ये हमारा एडमिन रहेगा। तो वह नाम जो था वह मैंने यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर ये लिखने की आवश्यकता अभी के लिए हमें नहीं है। और इसको एंड भी करना होता है तो इसको यहाँ से कट करते हैं और थिंक इसको मैंने यहाँ पर नीचे करना है, इस टीडी के बाहर यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। सो, अगर ये एडमिन है तो ये टीडी हमारा कोड चलेगा और हमें एडिट और डिलीट का बटन दिखेगा। अदरवाइज़ अगर एडमिन नहीं है, कोई और यूज़र है, तो ये इसके अंदर का कोड एग्जीक्यूट नहीं करेगा और हमें नहीं दिखेगा। तो अभी जो हम लोग लॉगिन है वह है सोनम से। तो आप इसको डैशबोर्ड को अगर रिफ्रेश करेंगे, देखिए हमारा एडिट और डिलीट दोनों बटन गायब हो गया। अगर अगर ये एडमिन से लॉगिन कर दें तो मैं एडमिन से लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ से आते हैं एडमिन, Gmail dot com और यहाँ पर एडमिन कुमार वन टू। तो देखिए कि एडमिन को एडिट और डिलीट का बटन दिखाई देता है, बस दिखाई नहीं देता किसको, सोनम को। तो सोनम में वापस से लॉगिन करता हूँ मैं, ये मैं गया सोनम के पास, Sonam at Gmail dot com और यहाँ पर सोनम सोनम कुमारी वन टू, ये हमारा सोनम का, देखिए इसका इसका भी दिख नहीं रहा, बट ये सिर्फ यू आई पर आपने किया है। मतलब एडिट में अगर हम लोग, मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से थोड़ी देर के लिए। अभी देखिए मैं ये जो हमारा इसको मैंने किया कमेंट यहाँ पर, और ऊपर में मैंने यहाँ पर इसको किया कमेंट, तो अभी ये सबको दिखेगा, इसमें चेकिंग वगैरह हमने कुछ ऑथराइजेशन नहीं लगा है, तो देखिए अभी सभी को दिखाई दे रहा है। तो ये जो हम लोग लगा देते हैं तो ये सिर्फ यू आई, सिर्फ ये दो बटन्स को हाइड करता है। इसको जो फीचर है यानी कि इसमें क्लिक करने पर एडिट ये जो है ये हाइड नहीं होता है। मीन्स अगर मैं इसको कॉपी करके रख लेता हूँ, अभी मैं इसको वापस से रिफ्रेश करता हूँ, देखिए अभी ये दिख रहा है। और जब हम लोग इसमें ये कोड वापस से मैं विजिबल कर दूंगा तो सिर्फ एडमिन को दिखेगा, सोनम को नहीं दिखेगा। हमने अभी कुछ देर पहले इसको देखा हुआ था। ये मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, देखिए सोनम को नहीं दिखाई दे रहा, बट यहाँ पर से सिर्फ गायब हुआ, लेकिन इसका इसके पास अभी भी फीचर है सोनम के पास कि एडिट कर सकती है। अगर ये मैनुअली यहाँ पर टाइप करे कि post slash edit slash one, तो ये एडिट का इसको फॉर्म मिल जाएगा और ये एडिट भी कर सकते हैं, इसको मैनिपुलेट भी कर सकते हैं। तो फीचर तो अभी भी बना हुआ है, एक्शन जो था वो अभी भी इसके पास मौजूद है, बस यूआई से हमने इसका जो पावर था वह छीन लिया हुआ है। तो ये बेहतर तरीका नहीं है। मतलब अगर कोई भी होशियार बंदा होगा तो वो यहाँ पर यूआरएल में टाइप करके आपका पोस्ट एडिट कर देगा, आप ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे। तो यूआई से कैसे करना है ये हम लोग सीख गए, यूआई में कैसे ऑथराइजेशन लगाना है ये हमने सीख लिया। अभी देखिए कि प्रॉपर एक्शन को प्रिवेंट करना हो तो कैसे करेंगे, यानी कि जो हमारा एडिट पर अभी आप देख रहे हैं कि अगर मैं यूआरएल में चाहता हूँ, यूआरएल से चाहता हूँ तो मुझे ये एक्सेस मिल जाता है, मैं सोनम हूँ फिर भी। तो इस चीज़ को कैसे आप प्रिवेंट करेंगे, इस चीज़ को कैसे आप ऑथराइज करेंगे, यह मैं आपको दिखाता हूँ। तो कोड में आते हैं और ये जो हमारा गेट है ये ऐसा ही बना हुआ रहेगा, इसी का यूज़ करेंगे। और एडिट करने का और डिलीट करने का ये दो चीज़ें जो हमारी दो जो एक्शंस हैं वो हमारी कहाँ पर डिफाइन है, वो डिफाइन है हमारे पास कंट्रोलर में। आप जाइए एच टी टी पी कंट्रोलर्स और यहाँ पर आपको मिल जाएगा पोस्ट कंट्रोलर में। तो एडिट करने का जो कोड लिखा हुआ है हमने, वो हमने लिखा हुआ है, देखिए ये तो क्रिएट हो गया, एडिट करने का कोड यहाँ पर है। तो हमें बस यहाँ पर अपना गेट, अपने गेट को ऑथराइज करवाना है। कैसे करेंगे देखिए, मैंने इफ़ लिखा, देन यहाँ पर आपको गेट लिखना है और मैं चाहता हूँ कि ये डिनाई हो जाए, डिनाइज, डिनाइज का मैंने यहाँ यूज़ किया, इज़ एडमिन पोस्ट मॉडल पर जो ऑब्जेक्ट है हमारा उसको मैंने लिखा, उस पर क्या होगा, अबॉर्ट होगा, और इस अबॉर्ट में 403 का हम लोग एरर दे देंगे इसको। तो मैंने कहा कि अगर एडमिन नहीं है तो ये क्या करेगा, इस अबॉर्ट 403 को रन करवा देगा। मैंने इसको सेव किया, सेव करने के बाद अभी देखिए ये हमारा काम करता है या नहीं, मैं ज़रा देख लेता हूँ। यहाँ पर आते हैं और हम लोग यहाँ से अभी क्या कर रहे थे कि यहाँ से मैनुअली अगर हम लोग करते थे तो हमें एक्सेस मिल जाता था, बट अभी देखिए डैशबोर्ड में जाएंगे तो यहाँ से बटन तो हमारा गायब होगा ही, जो कि हमने ब्लेड फाइल में इसको लिख दिया हुआ है। अब हमने एक्शन को भी प्रिवेंट किया, देखते हैं कि एक्शन हमारा हुआ है नहीं। तो अगर हम लोग यहाँ से लिख कर अगर इसको एक्सेस करें एडिट को, यहाँ पर इंटर प्रेस कीजिए, देखिए आपको ये कहेगा फॉरबिडन 403। ये अब आप यहाँ से एक्शन, यानी कि इस एक्शन को हमने प्रिवेंट कर दिया, बट अभी भी डिलीट हमारा बाकी है और डिलीट हमारा हो सकता है। आप इसको अपडेट में भी लगा दीजिए ताकि अपडेट भी किसी तरीके से भी नहीं हो पाए। तो आप डिलीट में भी इसको लगा सकते हैं, सेम वही तरीका रहेगा। आप इसको कॉपी करेंगे, जो कोड हमने यहाँ पर लिखा आप इसको कॉपी कीजिए। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर इसको पेस्ट कर दीजिए इसके इस पोस्ट के जस्ट नीचे, तो आपका काम हो जाएगा। अभी मैं कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। हमने लिखा हुआ है कि डिनाई करना है, तो अगर एडमिन नहीं है, कहाँ गया हमारा, अगर एडमिन नहीं है तो उस केस में ये डिनाई कर देता है। अगर एडमिन होगा तो फिर उस केस में ये अलाउ कर देगा। तो हम लोग यहाँ पर आते हैं, अभी हमारा सो, अभी हमारी सोनम है ये, तो इसमें हम लोग इसको लॉग आउट करते हैं और एडमिन को लॉगिन कर चेक करते हैं कि एडमिन को मिलता है या नहीं मिलता। तो एडमिन जी मेल डॉट कॉम और यहाँ से एडमिन कुमार वन टू, और देखिए एडमिन जो है एडिट कर सकता है, इसको एक्सेस होकर मिल जाता है। आप एडिट में क्लिक करके कीजिए या फिर यहाँ से कीजिए। तो यू आई में करना और एक्शन को यहाँ से कंट्रोलर से करना, दो चीज़ दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, आपको दोनों ही करनी पड़ेगी। यू आई से भी हटाना पड़ेगा और साथ में कंट्रोलर से उस एक्शन को भी हटाना पड़ेगा ताकि कोई मैनुअली यूआरएल में इंटर करके ऑथराइजेशन ले ना ले आपके यूआरएल्स का या फिर प्रोटेक्टेड चीज़ों का। तो ये हमारा एक काम हो गया। अभी डिनाइज की जगह पर आप अलाउ भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हमने यहाँ पर अलाउ से लिख दिया, मैंने इसको सेव किया। अभी हम लोग इसमें अगर मैंने डैशबोर्ड में गया और यहाँ पर मैं एडिट में क्लिक करूँ तो ये मुझे क्या करेगा, फॉरबिडन कर देगा। यानी कि अभी एडमिन को, यानी कि जिसकी भी ईमेल आईडी admin at Gmail dot com है उसको ये फॉरबिडन कर देगा, बाकी जो भी यूज़र होंगे सबको ये अलाउ कर देगा। तो मैंने इसको लॉग आउट किया। अभी सोनम को देखिए, सोनम को ये मिल जाएगा। मैंने Sonam at Gmail dot com लिखा, ये मैंने गलत लिख दिया है, Sonam at Gmail dot com. यहाँ से सोनम कुमारी वन टू, ये लॉगिन हो गया। यहाँ पर तो नहीं दिखेगा बट यहाँ पर आप मैनुअली अभी जाकर उसको एक्सेस कर सकते हैं, because हमने यहाँ पर डिनाइज की जगह पर अलाउ से लिखा हुआ है। इसी तरीके से और भी मेथड्स मैंने आपको जो भी मेथड बताया हुआ है, जिससे फॉर यूज़र किसी स्पेसिफिक यूज़र को करना हो तो आप फॉर यूज़र यूज़ कीजिएगा। आप एनी को कर सकते हैं, यानी कि एनी में भी बहुत सारे एक एरे रहेगा, आप कोई भी रहे तो वह आपका एक्सेस मिल जाएगा। फिर नन हो सकता है, यानी कि इनमें से किसी इनमें से कोई रहेगा तो इनमें से किसी को नहीं मिलेगा। जो ऑथराइज है, चेक है, कैन है, can not है।
ये सारी चीज़ें हैं। बट मैं आपको वो सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं दिखा सक दिखा सकता हूँ क्योंकि सिनेरियो उतना बढ़िया हमारा नहीं है। इतना अगर आपने समझ लिया तो gates में आपको इशू नहीं होगा इसको बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंटेशन में। बाकी मैं आपको थियोरेटिकली ज़रूर दिखा सकता हूँ कि आप उसका सिंटेक्स पूरा कैसे लिखेंगे और कैसे वो सारी चीज़ें आपको लिखनी चाहिए अपने प्रोग्राम में। तो ये ध्यान में रखिएगा। और साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि Blade फाइल में यहाँ पर मैंने जो यहाँ पर लिखा है कैन, आप कैन नॉट का भी यूज़ कर सकते हैं, can any का भी यूज़ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो कैन के जस्ट अपोजिट होगा कैन नॉट, जैसे अलाउज, जैसे अलाउज और आपका डिनाइज है एक दूसरे की अपोजिट, उसी तरीके से। और can any में आप एरे दे सकते हैं और मल्टीपल वहाँ पर लिखा जा सकता है एबिलिटी। तो ये हो गया हमारा gates का पूरा कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको थ्योरी थोड़ा दिखा देता हूँ दोबारा से, जो जो चीज़ें मैंने मेथड्स नहीं बताई उसके बारे में, ताकि आप उसको प्रॉपर तरीके से सिंटेक्स कम से कम आपको पता रहेगा, तब आप उसको अपने सिनेरियो के हिसाब से उसका आप इस्तेमाल कर पाएंगे। तो इसको कर देता हूँ मैं क्लोज, इसको भी क्लोज, यहाँ अलाउज से मैं डिनाई कर देता हूँ, डिनाइज डिनाइज, और इसको भी क्लोज़ कर देते हैं, इसको भी क्लोज़ कर देते हैं। ओके, सो इसको Server को मैं स्टॉप कर देता हूँ। अभी हम लोग वापस से थ्योरी में आते हैं। अच्छा, थ्योरी में आने से पहले एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो कि मैंने आपको दिखाया नहीं। जो हमारा कंट्रोलर है वहाँ पर चलते हैं, एच टी टी पी, और काम करें हम लोग पोस्ट कंट्रोल में यहाँ पर। तो यहाँ जो 403 आप इसका एरर चेंज कर सकते हैं। अबाउट में यहाँ जो आपको एक एरर दिखाई दे रहा है, I believe अगर हम लोग अभी Server हम लोगों ने स्टार्ट नहीं किया है, जरा सा Server स्टार्ट कर लेते हैं। मैं इसको भूल गया था, मैं इसको बता देता हूँ। PHP artisan सर्व ये मैंने किया। अभी ये हमने डिनाइज किया हुआ है तो ये हमारा चलेगा नहीं। यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं, इसमें आपकी जगह यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम लोग अगर प्रॉपर यहाँ पर अगर क्लिक करके ऐसे जाएंगे तो ये हमें बताएगा फॉरबिडन 403। तो ये जो आपका है इसको आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। अगर आप एरर सिर्फ चेंज करना चाहते हैं, आप देखिए 404 में करना चाहता हूँ तो मैं 404 लिख दूंगा। तो ये सेव किया, सेव करने के बाद यहाँ पर मैं इसको रिफ्रेश करूँ, देखिए मैं 404 पेज नॉट फाउंड मिलेगा। आप चाहें तो मैसेज भी पास कर सकते हैं 404 में यहाँ पर कि ये पेज नहीं है, 03 में काम करेगा, ये पेज नहीं है, नहीं ये सिंटेक्स सही लिखा हुआ है, थिंक ये काम करना चाहिए। मैंने इसको रिफ्रेश किया, देखिए आपको ये दिखाएगा 403 पर ये पेज नहीं है। ओके, या फिर आप ऑथराइज्ड नहीं, you are not authorised. By default इसमें क्या दिखता है, इसमें दिखता है नॉट ऑथराइज्ड, ऐसा कुछ दिखते हैं। सेव किया, सेव करने के बाद इसको वापस से रिफ्रेश करते हैं, फॉरबिडन दिखता है। तो फॉरबिडन की जगह पर आप कुछ और लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लिखिए you are not authorised. इसको मैंने सेव किया, सेव करने के बाद इसको करते हैं रिफ्रेश और देखिए यू आर नॉट ऑथराइज्ड आपको दिखाई दे रहा है 403 का, यहाँ पर आपको एरर देखने को मिलता है। सो ये है हमारा gates का पूरा कॉन्सेप्ट। अब इसको ध्यान में रखिएगा और आप अगर डिलीट को भी प्रिवेंट करना चाहते हैं या कहीं किसी एक्शन को तो उसमें आप कर सकते हैं। आपको अपडेट में भी ये अप्लाई कर देना चाहिए, वरना कोई ना कोई बग फाइंड करके अपडेट करना शुरू कर देगा।
Then destroy में आप डिलीट में करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर भी कर सकते हैं। अभी कुछ लोगों को लगेगा कि यहाँ पर जो है हमारा ये ये एक्शन हमें दिख रहा है ये खाली खाली, तो आप एक्शन में जाकर कर दीजिए कैन और एंड कैन का, तो वहाँ पर ये भी आपको दिखाई नहीं देगा सोनम के होने पर, सिर्फ दिखाई देगा एडमिन के होने पर। तो ऐसा पर वो आपका लॉजिक कैसा काम करता है उस पर डिपेंड करता है कि आप कितना बेहतर तरीके से इस कॉन्सेप्ट को यूज़ कर पाते हैं। तो अभी हम लोग इसको इतना ही रखते हैं, मैं थ्योरी आपको बता देता हूँ जो मैं जिसकी मैं बात कर रहा था, और इसको लंबा नहीं खींचते हैं, छोटा सा कॉन्सेप्ट है gates. अभी थ्योरी में आते हैं, Server स्टॉप कर लेता हूँ। Authorizing एक्शंस इस मैंने आपको प्रैक्टिकल पहले बता दिया, अभी थ्योरी में थ्योरी में आपको बाद में दिखा रहा हूँ, ठीक है, तो घबराना नहीं है आपको। Authorizing Action यही हम लोगों ने अभी देखा कि to authorize an action using gates you should use the allows और denies method provided by the gates facade. Call the gate authorization method within your application controller before performing any an action that require authorization. आपको क्या करना होता है कि जो मेथड आप डिफाइन कर, जो कंट्रोलर आपने डिफाइन किया है, कंट्रोलर मेथड जो आपने जैसे कि एडिट है, तो उसके शुरू में ही आपको लिखना है, वैसे कोड के जस्ट ऊपर में लिखना है जिस कोड के लिए ऑथराइजेशन की आवश्यकता पड़ती है। एग्जाम्पल देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए हमने ये पूरा एग्जाम्पल लिखा, तो हमने नीचे जो हमें इस ये जो पेज है इस पेज को दिखाने के लिए हमें ऑथराइजेशन की आवश्यकता है, तो मैंने इसके ऊपर में ऑथराइजेशन वाला कोड लिखा हुआ है। तो ये आपको प्रॉपर ध्यान रखना। आप इसको अगर ऊपर कर देंगे और इस ऑथराइजेशन को नीचे कर देंगे तो आपका काम नहीं होगा, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अभी देखिए अलग अलग हमारा if you would like to determine if a user other than the currently authenticated user is authorized to perform an action, you may use the for user method on the get facade. तो इसलिए इस पर्पज़ के लिए आप इस तरीके से कुछ यूज़ कर सकते हैं, ओके। और डिनाइज का भी आप यूज़ कर सकते हैं। Then you may authorize multiple actions at a time using the any और नन मेथड। अब मल्टीपल एक्शंस भी आप लगा सकते हैं, जैसे एनी मेथड में एरे के फॉर्म में is admin लगा दिया, डिलीट पोस्ट लगा दिया, अपडेट पोस्ट लगा दिए, डिलीट पोस्ट, अपडेट पोस्ट, ये सारे क्या हैं, हमने gates इसका बनाया होगा वही हमने यहाँ पर एक्शंस लिखा हुआ है। सो, उसी तरीके से नॉन भी आप कर सकते हैं। देन हमारे पास एक Gates Response है। अब sometime you may wish to return a more detailed response including an error message to do so you may you return an this response. कुछ इस तरीके से आप इसका काम कर सकते हैं, बट ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंटरसेप्टिंग में हम लोग देखते हैं बिफोर और आफ्टर, इसको आप पढ़ लीजिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ज़्यादा डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट ये सब नहीं है gates का, सिर्फ पॉलिसीज़ में हमें ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो ये था हमारा Laravel gates या फिर Laravel Authorization में gates का कॉन्सेप्ट कंप्लीट। होपफुली आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।